युहन्ना रचित सुसमचार दस्वा अध्याए मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ कि जो कोई द्वार से भेड़ शाला में प्रवेश नहीं करता, परंतु और किसी ओर से चढ़ जाता है, वे चोर और डाकू है, परंतु जो द्वार से भीतर प्रवेश करता है, वे भेड़ों का चरवा है, उसके लिए द्वार पाल, द्वार खोल देता है, और भेड़े उसका शब्द सुनती हैं, और वे अपनी भेड़ों को नाम ले लेकर बुलाता है, और बाहर ले जाता है, और जब वे अपनी सब भ पराय के पीछे नहीं जाएंगी, परंतु उससे भागेंगी, क्योंकि वे परायों का शब्द नहीं पहचानती। इश्व ने उनसे यह द्रश्टांत कहा, परंतु वे न समझे कि ये क्या बाते हैं, जो वे हमसे कहता है। तब इश्व ने उनसे फिर कहा, मैं तुम से सच सच कहता हूं, कि भेडों का द्वार मैं हूँ। जितने मुझ से पहले आये, वे सब चोर और डाकू हैं, परंतु भे बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। चोर किसी और काम के लिए नहीं, परंतु केवल चोरी करने और घात करने और नश्ट करने को आता है। मैं इसलिए आया कि वे जीवन पाएं और भहुतायत से पाएं। अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा भेड और भेड़िया उन्हें पकरता और तितर बितर कर देता है। वे इसलिए भाग जाता है कि वे मजदूर है और उसको भेड़ों की चिंता नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूँ। जिस तरह पिता मुझे जानता है और मैं पिता को जानता हूँ। इसी तरह मैं अपनी मुझे जानती हैं, और मैं भेड़ों के लिए अपना प्राण देता हूँ, और मेरी और भी भेड़े हैं, जो इस भेड़ शाला की नहीं, मुझे उनका भी लाना अवश्य है, वे मेरा शब्द सुनेंगी, तब एक ही जुन्ड और एक ही चरवाहा होगा। मुझे उसके देने का भी अधिकार है, और उसे फिर लेने का भी अधिकार है, यह आग्या मेरे पिता से मुझे मिली है। यरिश्ले में स्थापन पर्भ हुआ और जाले की रितु थी, और ईश्यू मंदिर में सुलिमान के उसारे में तहल रहा था, तब यहुदियों ने उसे आघेरा और पूछा, तु हमारे मन को कब तक दुविधा में रखेगा। यदि तु मसी है, तो हमसे साफ कह दे। परंत तुम इसलिए प्रतीती नहीं करते कि मेरी भेडों में से नहीं हो, मेरी भेडे मेरा शब्द सुनती हैं, और मैं उन्हें जानता हूँ, और वे मेरे पीछे-पीछे चलती हैं, और मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूँ, और वे कभी नाश ना होंगी, और कोई उन्हे मेरे हाथ से छीन न लेगा, मेरा पिता जिसने उन्हें मुझ को दिया है सबसे बड़ा है, और कोई उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता, मैं और पिता एक हैं। यहुदियों ने उसे पत्थरवा करने को, फिर पत्थर उठाए, इस पर ईशु ने उनसे कहा, कि मैंने तुम्हें अपने पिता की ओर से बहुत से भले काम दिखाए हैं, उन मेंसे किस काम के लिए तुम मुझे पत्थरवा करते हो। यहुदियों ने उसको उत्तर दिया, कि भले काम के लिए हम तुझे पत्थर वाह नहीं करते, परन्तु परमेश्वर की निंदा के कारण और इसलिए कि तुम मनिश्य होकर अपने आपको परमेश्वर बनाता है। इश्व ने उन्हें उत्तर दिया, क्या तुम्हारी विवस्था में नहीं लिखा है, कि मैंने कहा तुम इश्वर हो। परन्तु यदि मैं करता हूँ, तो चाहे मेरी प्रतीती न भी करो, परन्तु उन कामों की तो प्रतीती करो, ताकि तुम जानो और समझो कि पिता मुझ में है और मैं पिता में हूँ, तब नोंने फिर उसे पकड़ने का प्रयत्न किया, परन्तु वह उनके हाथ से निकल गया फिर वह यर्दन के पार उस स्थान पर चला गया, जहां युहन्ना पहले बब्तिस्मा दिया करता था और वही रहा, और बहुतेरे उसके पास आकर कहते थे कि युहन्ना ने तो कोई चिन्ह नहीं दिखाया, परन्तु जो कुछ युहन्ना ने इसके विशे में कहा था, वह स तब सच था और वहां बहुतेरों ने उस पर विश्वास किया।